सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोस के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
हमारे शास्त्रों में बहुत से मंत्र बताए गए हैं जिनका जप दैनिक जीवन में करना लाभदायक साबित होता है और सबसे ज्यादा प्रभावी मंत्रों में से ये मंत्र है ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, यानी कि गायत्री मंत्र। सदियों से उच्चतम मंत्रों में गिना जाता है और ओम नमः शिवाय पंचाक्षर मंत्र और महामृत्युंजय मंत्र के समक्ष रखा गया है। इसके जप से बहुत जल्दी शुभ फल मिलते हैं और माना जाता है कि जो भी मनुष्य रोज इस महामंत्र को करता है, नियम बना लेता है, उसके जीवन के सारे अभाव दूर हो जाते हैं, उसका जीवन सफलता और सुख समृद्धि से भर जाता है। कई लोग हैं ये जो ये नहीं जानते कि इस चमत्कारी मंत्र का जप दिन में कब, कहाँ, कैसे और कितनी बार करना चाहिए। गायत्री मंत्र को वेदों का सर्वश्रेष्ठ मंत्र माना जाता है। तीन समय बताए गए हैं। सबसे पहले तो आप सुबह बिस्तर से उठते ही अष्ट कर्मों को जीतने के लिए आठ बार गायत्री मंत्र को कितनी बार पढ़ना है आपको सुबह बिस्तर से उठ के? आठ बार आपको गायत्री महामंत्र का उच्चारण करना चाहिए। बिस्तर पे बैठे बैठे जब आप उठ करके अपने हथेलियों के दर्शन करते हैं, उसके बाद ही कुछ लोग पूछेंगे स्नान करके, बिना स्नान के अपने बेड से पांव नीचे रखने के पहले आप आठ बार गायत्री महामंत्र का धीमे स्वर में, जोर से नहीं बोलना है, धीरे धीरे, ताकि सिर्फ आपके कानों तक आवाज जाए। इस तरीके से आपको इस महामंत्र को बोलना चाहिए। आप देखेंगे कि आपके जीवन की सारी कठिनाइयां, जितने ताप हैं, कष्ट हैं, वो दूर हो जाते हैं। गायत्री मंत्र का जप का पहला समय प्रातःकाल ही होता है। सूर्योदय से दो घंटे के अंदर भी इसका जप कर सकते हैं, चाहे तो एक माला कर सकते हैं पूरी, यानी कि एक सौ आठ बार गायत्री मंत्र का जप कर सकते हैं। मनोकामना होती है वो पूर्ण होती है और आपकी सदैव रक्षा होती है। आपको घर से बाहर निकलते वक्त पांच या ग्यारह बार गायत्री मंत्र का जप कर लीजिए। अगर लगता है कि आप घर से बाहर निकलते हैं, आपके साथ कुछ भी ठीक नहीं होता है, तो आपको गायत्री मंत्र का जप पांच या ग्यारह बार कर लेना चाहिए। इससे भी आपको समृद्धि, सफलता, सिद्धि और उच्च जीवन की प्राप्ति होती है। आप एक लोटा जल स्नान करने के बाद सूर्य देव को पूरब मुखी होकर के जब देते हैं, उस समय आप ओम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, ओम आदित्याय नमः इस प्रकार से बोलते हुए आप सूर्य देव को लोटे से जल तो अर्पित करते ही हैं। साथ ही साथ अगर आप गायत्री मंत्र का उच्चारण करते हैं तो माना जाता है आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती है। आपके जीवन में धन, संपत्ति, यश, मान, सम्मान सभी की प्राप्ति आपको जरूर होती है। सूर्य पूजा का जो दूसरा समय होता है वो दोपहर का होता है। इस समय खाना का जब खाने बैठते हैं आप, भोजन के पहले आपको तीन बार गायत्री मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। आप देखेंगे बुरा से बुरा भोजन भी आपको अमृत के समान लगने लगेगा। तीसरा समय सूर्य अस्त का समय है और सूर्य अस्त के कुछ देर पहले आपको मंत्र जप शुरू करके सूर्य अस्त के कुछ देर बाद तक करना चाहिए। दो तीन मिनट ही कीजिए, आप देखेंगे आप मानसिक रूप से अगर इस प्रकार से जप करते हैं, आपको मानसिक रूप से जप करना है। और सोते समय फिर ग्यारह बार अगर आप मन में गायत्री का जप कर लेते हैं तो हर प्रकार से भय से दूर हो जाते हैं, सभी प्रकार की कठिनाइयां आपके जीवन में दूर हो जाती है। दोस्तों, आपको बता दूं कि हर प्रकार के अमंगल से बचने के लिए, यहाँ तक कि कहते हैं कि अगर आप घर से निकल रहे किसी ज़रूरी काम के लिए और छींक आ जाती है तो उस समय आप एक बार गायत्री मंत्र बोल लीजिए, आपके सभी अमंगल दूर हो जाते हैं।